नमस्कार, मैं क्षितिजा देशमुख, बीसीएन न्यूज के प्रदेश की खबरों में आप सभी का स्वागत है। तो डालते एक नजर आज के प्रदेश की खबरों पर। बुलंदशहर में आपूर्ति विभाग और पुलिस की संयुक्त टीम ने पकड़ा राशन का चावल। टीम ने पिकअप गाड़ी से बरामद किए चावल के 46 बोरे। राशन के बताए जा रहे बरामद चावल के बोरे राशन के बोरे को बाजार में बेचने जा रहा था युवक। टीम ने वाहन को जब्त कर आरोपी ड्राइवर को भी गिरफ्तार किया है। नरसेना थाने में आरोपी ड्राइवर के खिलाफ मामला भी दर्ज किया गया। बुलंदशहर के नरसेना ऊंचा गांव नहर रोड पर यह राशन का चावल पकड़ा गया है।
सूचना मिली कि जो है पीडीएस का राशन जो है किसी द्वारा कालाबाजारी के लिए ले जाया जा रहा है। तो इस सूचना पर टीम को भेजा गया, जिसमें एआरओ सप्लाई सप्लाई इंस्पेक्टर थे, इंस्पेक्टर नरसेना थे। तो वहाँ नहर के पास एक गाड़ी पिकअप मिली यूपी इक्यासी बीटी अट्ठाईस सौ दो, उसमें छियालीस कट्टे जो है चावल थे। तो उसको पकड़ के थाने पर लाया गया। तो उसका ड्राइवर जो था राहुल पुत्र सोमपाल ऊंचा गांव का निवासी, उसके द्वारा ये कहा गया कि ये सब ऊंचा गांव के कार्ड धारकों से खरीदा गया है। उसके बाद मार्केटिंग इंस्पेक्टर को बुलाया गया, तो उन्होंने की देख के बताया कि हाँ ये पीडीएस का ही चावल है। तो उसके विरुद्ध जो है इसी एक्ट में जो है एसेंशियल कमोडिटी एक्ट तीन बटे सात में एफआईआर दर्ज करा दी गई।
सूचना प्राप्त हुई थी कि पीडीएस का खाद्यान्न जा रहा है ट्रक से। सूचना पर थाना नरसेना की पुलिस ने कार्रवाई की है, उसको पकड़ा है। पूर्ति निरीक्षक द्वारा यह बताया गया है कि यह खाद्यान्न पीडीएस का ही है और मुकदमा पंजीकृत कर कार्रवाई की जा रही है। आरोपी को पकड़कर जेल भेज दिया गया है। अग्रिम विवेचना।
BCN news के लिए बुलंदशहर से जावेद खान के साथ मोहित भूटानी की रिपोर्ट। हरियाणा, हिमाचल, केरल के बर्ड फ्लू के खतरे को देखते हुए अब मेरठ में भी पशु चिकित्सा विभाग की ओर से सतर्कता बढ़ा दी गई है। साथ ही डीएम ने भी आदेश दिए हैं कि रैंडम चेकिंग भी की जाती है ताकि किसी भी खतरे को टाला जा सके। सभी को शासन की गाइडलाइंस का सख्ती से पालन करने को कहा गया। फिलहाल मेरठ में खतरे जैसी कोई बात सामने नहीं आई है, लेकिन एहतियात रखते हुए अभी मिग्रेंट्स बर्ड्स को लेकर हस्तिनापुर सेंचुरी को बंद किया गया है। जिले में उनतीस पोल्ट्री फार्म है, जहां करीब छह लाख मुर्गियां रखी जाती है। वहीं पाँच करोड़ अंडों का उत्पादन होता है। इस, इसके अलावा प्रशासन ने बताया कि छह लाख पचास हजार से ज्यादा पक्षियों पर निगरानी रखी जा रही है। मुख्य पशु चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर अनिल कंसल का कहना है कि हर गांव में पंद्रह हजार जानवरों पर रखा है एक चिकित्सक। आम लोगों से कहा कि अंडे को उबाल कर ही खाएं। वहीं डीवीओ ने बताया कि आम लोग यदि अंडे या मांस का सेवन करते हैं तो उबाल कर खाएं, उससे किसी भी तरह का नुकसान शरीर को नहीं होगा। साथ ही उन्होंने आदेश दिया है कि यदि किसी पक्षी या पशु की मृत्यु होती है तो तुरंत उनको फोन कर जानकारी दी जाए। पूरी तरह से उस मृत पक्षी का प्रशिक्षण भी किया जाएगा।
मैनपुरी के भोगांव क्षेत्र के ग्राम उस्मानपुर के पास ईशन नदी में राजेंद्र सिंह पुत्र रतिराम उम्र करीब 48 वर्ष निवासी महुहार पोस्ट भोगांव थाना भोगांव में होमगार्ड की ड्यूटी पर तैनात बाइक संख्या यूपी चौरासी एफ ग्यारह शून्य नौ से ड्यूटी कर वापस अपने घर जा रहा था। बुधवार की रात में ड्यूटी कर वापस जा रहे थे, लेकिन गुरुवार की सुबह उनका शव उस्मानपुर के समीप ईशन नदी के पास सरसों के खेत में पाया गया। शव मिलने से क्षेत्र में सनसनी फैल गई। सूचना मिलते ही पुलिस दल मौके पर पहुँचे और मृतक के शव को कब्जे में लेकर शव का पोस्टमार्टम किया गया। जनपद मैनपुरी से INBCN NEWS के लिए मोहम्मद आसिफ की रिपोर्ट। पुलिस अधीक्षक के निर्देश पर चला जनपद में अवैध जुए सट्टे के विरुद्ध ताबड़तोड़ पुलिस की कार्रवाई से जुआ व सट्टेबाजों में हड़कंप मचा है। तीन जुआरी सटोरियों को गिरफ्तार कर कब्जे से कुल अठारह हजार नब्बे रुपए नगद और जुआ सट्टा खेलने की सामग्री बरामद की गई। पुलिस ने सभी सटोरियों को जुआरियों के खिलाफ कार्रवाई कर जेल भेजा है। सदर कोतवाली पुलिस ने यह कार्रवाई की। INBCN NEWS के लिए कासगंज से फहीम की रिपोर्ट। प्रदेश सरकार की मंशा के अनुरूप हर परेशान इंसान की मदद को तैयार यूपी पुलिस ने किसानों की सहायता के लिए अब अलग डेस्क बनाया है। एक मित्र की तरह पीड़ितों की मदद करने के लिए दिन रात सहयोग के लिए तत्पर है। अब किसानों की समस्या का समाधान अपने विभाग में करने के साथ ही दूसरे विभाग में उनकी पैरवी करेंगी। इसके लिए जनपद थाने के अलग से सबसे इंस्पेक्टर साथ ही कांस्टेबल की ड्यूटी लगाई गई। पेश है ये रिपोर्ट। मिर्जापुर के थानों में जाने पर अब आपको किसान हेल्प डेस्क नजर आएगा तो चौंकिएगा नहीं। किसानों की कोई भी समस्या किसी भी विभाग से हो, पुलिस अब उनकी पैरवी करेगी। साथ ही किसानों को निस्वार्थ के चलते भटकाने और टकराने का गेम खेलने वाले लोगों की दाल अब नहीं गलेगी। किसानों की समस्या का समाधान कर हर थाने पर अलग डेस्क बनाने के साथ ही अलग से एक सब इंस्पेक्टर के साथ ही एक कांस्टेबल की ड्यूटी लगाई है, जो पुलिस महकमे के स्तर से उनकी मदद करेंगे। इसके अलावा किसी अन्य विभाग में उनकी कोई समस्या है तो उसके निराकरण के लिए दूसरे विभागों में भी एक मित्र की तरह पैरवी करेंगे। प्रातः छह से रात आठ बजे तक पुलिस हेल्प डेस्क लाइन पर उनका मित्र मौजूद मिलेगा।
आईजी रेंज मिर्जापुर महोदय और एसपी मिर्जापुर महोदय के आदेशानुसार जनपद मिर्जापुर के प्रत्येक थाने में किसान हेल्प डेस्क बनाया गया है, जिसमें किसान डेस्क में किसानों से संबंधित जितनी भी समस्या हैं वो सब सुनी जाएँगी और उनको एक तरह से अभिलेख उनको किया जाएगा। इस संबंध में एक रजिस्टर भी उस पर किसान डेस्क में रखा जाएगा, जिसमें पुलिस से संबंधित समस्याएं पुलिस उनका तत्काल निस्तारण करने का प्रयास करेगी और जो दूसरे विभागों से संबंधित समस्याएं हैं उनको उन विभाग के लिए भेजा जाएगा और पैरवी करके ये सुनिश्चित किया जाएगा कि उस समस्याओं का समाधान समयबद्ध तरीके से हो। और इस उसमें सुबह आठ बजे से लेके और शाम को छः बजे तक एक उपनिरीक्षक और एक कांस्टेबल की ड्यूटी रहेगी, जो किसान संबंधी समस्याएं प्रत्येक थाने में किसान हेल्प डेस्क में सुनेंगे।
INBCN News के लिए मिर्जापुर से अजय दुबे की रिपोर्ट। शहर कोतवाली क्षेत्र के बड़िया घाट स्थित बेसिक शिक्षा कार्यालय परिसर के बाहर सुबह करीब बावन वर्षीय व्यक्ति का शव कार में मिलने से हड़कंप मचा है। मौके पर पहुँची पुलिस ने जांच पड़ताल कर बाद शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। बताया जाता है कि मृतक का परिवार विंध्याचल में रहता है, जबकि मृतक कार में ही सोता था। पेश है रिपोर्ट। शहर के कोतवाली क्षेत्र के बीएसए कैंपस में इंडिगो कार में बावन वर्षीय शशिकांत त्रिपाठी का शव देखा गया, जिसकी सूचना पुलिस को दी गई। विंध्याचल के पंटीगरा नाला निवासी व्यक्ति की सूचना पर थाना प्रभारी कोतवाली शहर और चौकी प्रभारी वासिलगंज पुलिस बल के साथ मौके पर पहुँची। जांच में पता चला कि मृतक शशिकांत अपने परिवारी जन से अलग रहकर अपना जीवन यापन कर रहा था। पुलिस द्वारा परिजनों को सूचना दे दी गई है। शव को कब्जे में लेकर विधिक कार्रवाई की जा रही है।
ये बैरिया घाट स्थित बीएसए कैंपस में इंडिगो कार में एक व्यक्ति की लाश मिली है, जिसका नाम शशिकांत त्रिपाठी बताया गया है। मौके पर पुलिस मौजूद है, विधिक कार्रवाई की जा रही है। जांच से यही पता चला कि ये शराब पीने का आदी था और अपने घर से अलग रहता था।
INBCN News के लिए मिर्जापुर से अजय दुबे की रिपोर्ट। उत्तर प्रदेश के मुखिया चाहे लाख दावे कर ले, मगर हापुड़ के स्वास्थ्य विभाग कर्मचारी उनके आदेशों को पलीता लगाने में तनिक भी पीछे नहीं। जहां पर उत्तर प्रदेश स्वास्थ्य सरकार विभागों के लिए लाखों करोड़ों रुपए खर्च रही है, वहीं पर हल्की सी बरसात होने पर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र से पानी टपके। आखिर जो आवास बना है स्वास्थ्य विभाग के नाम से ही है, उसकी दुर्दशा पानी को टपकते हुए देख रही है। आखिर क्या होगा उन मरीजों का जो रखते हैं इन पर काफी उम्मीद। उठते हैं ऐसे प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पर कई सवाल। आपको बता दें कि हापुड़ एक केंद्र प्राथमिक स्वास्थ्य विभाग की दिल दहलाने वाली तस्वीर सामने आई है। आखिर क्या होगा ऐसे विभाग का जो अपने स्वास्थ्य विभाग को नहीं रख सकते संपूर्ण रूप से बरसात में भी सही। अभी तो बरसात का मौसम भी नहीं है, अभी से यह हाल है, अगर बरसात का मौसम होता तो फिर क्या हाल होता। ऐसे सवाल उठते हैं हापुड़ स्वास्थ्य विभाग के कार्यकर्ताओं पर। आपको बता दें कि हापुड़ के गढ़मुक्तेश्वर क्षेत्र के सादुल्लापुर लोधी में बने प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र बारिश होते ही स्वास्थ्य केंद्र की छत हुई तालाब में तब्दील। छत पर पानी भरने के कारण छज्जा जर्जर है। क्या किसी बड़े हादसे का इंतजार कर रहा है गढ़मुक्तेश्वर स्वास्थ्य विभाग?
आखिर क्या होगा ऐसे स्वास्थ्य केंद्रों का जो खड़े हैं जर्जर हालत में, जो हल्की ही बरसात में कर दिया प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र को तालाब में तब्दील। आखिर कहाँ जाएंगे मरीज? बरसात होने पर ऐसे स्वास्थ्य प्राथमिक केंद्र को देखते हुए अब यह देखना होगा कि स्वास्थ्य विभाग कितने जल्द से जल्द इस मामले पर संज्ञान करे ताकि ये प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र ना बन जाए किसी बड़े मामलों का स्वरूप। BCN news के लिए हापुड़ से अनिल कश्यप की रिपोर्ट। पुलिस अधीक्षक के निर्देश पर चलाया अभियान, पुलिस ने चोरी की बाइक सहित एक आरोपी को गिरफ्तार किया है। मुखबिर की सूचना पर वाहन चेकिंग के दौरान मिली चोरी की बाइक। कोतवाली ढोलना के कस्बा बिलराम में बिजली के घर के पास ये मामला सामने आया। कासगंज से BCN news के लिए फहीम की रिपोर्ट। BCN news के प्रदेश के खबरों में वक्त चला है यही रुकने का। ताज़ा खबरें देखने के लिए देखते रहिए BCN news. नमस्कार।